इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे फैनकोड E C S T ten क्री फील्ड के आज के मैच नंबर थ्री और मैच नंबर फोर के बारे में। दोस्तों मैच नंबर थ्री और मैच नंबर फोर दोस्तों दोनों टीम दोस्तों सेम ही आपको देखने को मिलेगा, बस दोस्तों आपको टाइम का फ़र्क रहेगा, ये बात का ध्यान रखना। फर्स्ट मैच दोस्तों चार बजे शाम को स्टार्ट होगा और सेकेंड मैच दोस्तों छः बजे शाम को स्टार्ट होगा। और दोस्तों दोनों मैच से रिलेटेड जो मेरा फाइनल कॉम्बिनेशन रहेगा दोस्तों वो मैं आपके साथ टेलीग्राम पर शेयर करूँगा। वो दोस्तों टॉस के बाद यदि आप स्मॉल लीग खेलते हो तो दोस्तों आप स्मॉल लीग का टीम पिक कर लेना टॉस के बाद। और दोस्तों यदि आप ग्रैंड लीग खेलना चाहते हो इस दोनों मैच में तो दोस्तों दोनों मैच का ग्रैंड लीग का भी कॉम्बिनेशन मैं आपके साथ शेयर करूंगा टेलीग्राम पे। दोस्तों टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, टेलीग्राम का लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगा। और साथ ही साथ दोस्तों एक और काम आप जरूर करना, आप दोस्तों यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और दोस्तों सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा देना, जिससे दोस्तों मेरे वीडियो का आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिल जाया करेगा। और एक और बात दोस्तों बता दूँ, मैं अपने प्रत्येक वीडियो में दो सौ रुपया का फ्री गिव अवे प्रोवाइड कर रहा हूँ। और जानते हो दोस्तों इस गिव अवे को विन करने के लिए आपको कोई भी एंट्री फी नहीं देना है दोस्तों, किसी भी सवाल का जवाब नहीं देना है, आपको बस दोस्तों एक लाइक करना और एक कमेंट करना है। यदि दोस्तों आपका लाइक और कमेंट वन टू फोर में आता है तो दोस्तों डेफिनेटली आप दो सौ रुपया गिव अवे में विन कर जाओगे। और दोस्तों ये दो सौ रुपया आपको काफ़ी हेल्प करेगा आगे फैंटेसी खेलने में। यदि आप फैंटेसी में कहीं लॉस किए हो तो दोस्तों यहाँ से आप विन करो और फिर से फैंटेसी खेलो और विन करो। और जानते हैं दोस्तों इसका सिंपल सा ट्रिक जान लो, नोटिफिकेशन का घंटी बजा के रखना, जैसे ही दोस्तों मैं वीडियो डालूंगा आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिलेगा और दोस्तों आप जल्द से जल्द कमेंट करके विन कर सकते हो दो सौ रुपया। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग बात कर लेते हैं बीजी और BYB के मैच से रिलेटेड मैच डिटेल के बारे में। मैच डिटेल में दोस्तों हमेशा की तरह सबसे पहले पिच के बारे में जान लो। दोस्तों आज का पिच आपको आर्टिफिशियल मैट ग्राउंड मिलेगा। दोस्तों आपको मालूम होगा टी टेन में कभी भी सॉइल के ग्राउंड पे मैच होता नहीं है। और दोस्तों जो भी आर्टिफिशियल जो पिच होते हैं मैट्स का, उसमें दोस्तों आपको बैलेंस हेल्प मिलता है बैट्समैन और फास्ट बॉलर के लिए। लेकिन स्टिल दोस्तों स्पिनर को भी यहाँ पे काफ़ी विकेट मिलते हैं। पिछले दो तीन मैच से देखो तो दोस्तों मैट के पिच पे आपको स्विंग भी मिल रहा है और साथ ही साथ दोस्तों स्पिनर को ग्रिप भी मिल रहा है। तो इसलिए आपके टीम में दोस्तों बैलेंस करके टीम बनाना, स्पिनर को भी रखना और साथ ही साथ फास्ट बॉलर को भी रखना। नहीं तो आप दोस्तों तीन दो के कॉम्बिनेशन में बना सकते हो, नहीं तो तीन एक के कॉम्बिनेशन में बना सकते हो, तीन फास्ट बॉलर एक स्पिनर, इस तरह से दोस्तों आप अपना कॉम्बिनेशन आज बना सकते हो। दोस्तों बात करें एवरेज स्कोर का, तो दोस्तों एवरेज स्कोर इस मैच में 90 और दोस्तों 105 के बीच में दोस्तों स्कोर आने का मैक्सिमम चांस है। ये दोस्तों मैं यूं ही नहीं बता रहा हूँ, पिछले पाँच मैचों में इस ग्राउंड पे क्या एवरेज स्कोर रहा है दोस्तों उसके हिसाब से मैंने आपको बताया है। और आप भी दोस्तों इसी को ध्यान में रख के बनाना। देखो ज़्यादा स्कोर जाने का चांस कम है, 90 से कम हो सकता है दोस्तों, बट 105 से कम ही चांस है, क्योंकि अभी तक जितने भी मैच हुए टूर्नामेंट में दोस्तों आपको सिर्फ और सिर्फ दो ही ऐसे मैच मिलेंगे जिसमें दोस्तों 105 से प्लस स्कोर गया था और एक में तो दोस्तों 143 चला गया था। तो ऐसा होने का चांस कम है, इसलिए आप एवरेज स्कोर इसी को मान के बनाना। एवरेज विकेट का बात करें तो दोस्तों 12 से 14 विकेट प्रत्येक मैच में लमसम गिर रहे हैं। दोनों टीमों का दोस्तों रिसेंट फॉर्म देख लो तो इस टूर्नामेंट में दोस्तों दोनों टीम ने दो दो मैच खेले और जानते हो दोनों टीम दोस्तों दो दो मैच लॉस करके ही आ रही है। दोनों ने दोस्तों अभी तक विन नहीं किया है कोई भी मैच, इसलिए इस मैच में हम लोग को ज़्यादा टेंशन लेना नहीं है। छः पाँच का कॉम्बिनेशन दोस्तों आप किसी को भी फेवर कर सकते हो। आप VG को फेवर करना चाहते हो तो VG को फेवर कर लो, नहीं तो दोस्तों आप BYB को फेवर करना चाहते हो तो आप BYB को भी फेवर कर सकते हो। और GL में दोस्तों सात चार का भी कॉम्बिनेशन बना सकते हो, इसके लिए दोस्तों मैं मना नहीं करूँगा इस मैच में। चलिए अब बात करते हैं इस मैच में कॉम्बिनेशन कैसे बनाएंगे। देखिए आपके पास विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको मैं ऑप्शन बताऊं तो जो बेस्ट ऑप्शन है वो दोस्तों है एस श्रीनिवास। ओपनिंग करते हैं, काफ़ी अच्छा दोस्तों इनका रिसेंट फॉर्म है। जो लास्ट दो मैच खेले दोस्तों, एक मैच में 22 रन स्कोर किए और एक मैच में दोस्तों इन्होंने चौंसठ रन स्कोर किया था, इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इनके बिना दोस्तों आप नहीं जा सकते हो। और इससे पहले ये इनका यदि टी टेन का स्टैट्स देखो तो बहुत ख़राब था, सात मैच में दोस्तों सोलह रन था। और इसका रीज़न था दोस्तों लास्ट ईयर ये सिक्स से सेवन राउंड दोस्तों ये बैटिंग करने आते थे, बॉलिंग इनको मिलता नहीं था, इसलिए दोस्तों बहुत ही ख़राब परफॉर्मेंस किए थे। लेकिन इस साल ये ओपनिंग कर रही है, ये बात का ध्यान रखना। एस इंद्रन दोस्तों देखो ये भी ओपनिंग करेगा, लेकिन फर्स्ट मैच में अट्ठाईस रन स्कोर किए, सेकेंड मैच में दोस्तों चार ही रन स्कोर कर पाए थे। इसलिए दोस्तों मैं अभी के लिए एस श्रीनिवास के साथ जा रहा हूँ और आप लोग से भी रिकमेंड करूँगा, आप लोग भी दोस्तों इन्हीं के साथ जाना। जीएल खेल रहे हो तो दोस्तों एस इंद्रन को ट्राई कर सकते हो, नहीं तो एम जबरेल को भी ट्राई कर सकते हो, ये भी दोस्तों फर्स्ट राउंड बैटिंग करने आ जाते हैं। बात करें दोस्तों बैटिंग सेक्शन से तो फर्स्ट नाम आपको दिखेंगे दोस्तों महानंदरन, बहुत ही अच्छे खिलाड़ी है दोस्तों, मैक्सिमम ये आपको बैटिंग से ही पॉइंट देंगे। फर्स्ट मैच में उन्नीस रन स्कोर किए, सेकंड मैच में छः रन स्कोर किए। वहीं दोस्तों इनका टी टेन स्टैट्स देखो तो अभी तक दोस्तों लास्ट ईयर इन्होंने ग्यारह मैच खेला था टी टेन में, तिरसठ रन स्कोर किए थे, चौदह ओवर दोस्तों इन्होंने बॉलिंग किया था और छः विकेट लिए थे। लेकिन दोस्तों इस साल ये बॉलिंग नहीं करा रहे, इसलिए मैं इन्हें अभी तो दोस्तों ड्रॉप कर रहा हूँ। लेकिन यदि इनका नाम बॉलिंग सेक्शन में रहता है, that means दोस्तों यदि BYB की टीम कम बॉलर खिलाती है तो डेफिनेटली ये बॉलिंग कराएंगे, तो ऐसे कंडीशन में दोस्तों ये इंपॉर्टेंट पिक हो जाते हैं, ये बात का ध्यान रखना। नीचे से तब दोस्तों बहुत ही अच्छे खिलाड़ी एस वाजिर, बहुत ही अच्छे बैट्समैन है दोस्तों। फर्स्ट मैच में दोस्तों इन्होंने 24 रन स्कोर किए, सेकंड मैच में दोस्तों फ्लॉप गए थे, बट अच्छे खिलाड़ी है, जीएल मिनी जीएल में आप ट्राई कर सकते हो, ठीक ना। नीचे से दोस्तों ए वसीकरण, बॉलिंग बैटिंग दोनों कराता है बंदा, फर्स्ट राउंड बैटिंग करने आएगा और कंप्लीट दोस्तों दो ओवर बॉलिंग कराएगा। सिलेक्शन परसेंटेज भी काफ़ी अच्छा है और मेरे टीम में भी दोस्तों होंगे, इंपॉर्टेंट पिक है मेरे लिए दोस्तों। नीचे से आपको मैं कुछ और एक्स्ट्रा ऑप्शन बता देता हूँ। देखो आर सिफेती का फर्स्ट मैच बहुत ही ख़राब गया है। फर्स्ट मैच में दोस्तों 3 रन स्कोर किए थे, लेकिन एक और बात दोस्तों ध्यान दोगे, फर्स्ट मैच में 3 रन स्कोर किए, सेकंड मैच में 13 रन स्कोर किए। यदि दोस्तों आप स्कोर कार्ड देखोगे तब आपको एक और चीज़ मालूम चलेगा कि दोनों मैच में ये बंदा नोट आउट था, आउट हुआ ही नहीं है। बैटिंग ऑर्डर यही एक प्रॉब्लम है कि इसका बैटिंग ऑर्डर नीचे है, अदरवाइज दोस्तों खिलाड़ी बहुत ही सुपर्ब है, ठीक ना, ये बात का ध्यान रखना। यदि इसका बैटिंग ऑर्डर ऊपर आता है लाइन आउट में तो समझ सकते हो कितने इंपॉर्टेंट पिक है आपके लिए इस मैच में। फिर नीचे से दोस्तों मैं आपको और कुछ एक्स्ट्रा पिक बता देता हूँ, जिसे दोस्तों यदि ये खेले तो जीएल में ट्राई कर सकते हो। ए दयाल बहुत ही अच्छे खिलाड़ी है। देखो फर्स्ट और सेकंड मैच खेले नहीं है, लेकिन इनका टी टेन का स्टैट्स देखो लास्ट ईयर का, तो इन्होंने दोस्तों 9 मैच खेले थे, 108 रन स्कोर किए थे और सेकेंड राउंड दोस्तों ये बैटिंग करने आते हैं और 3 ओवर दोस्तों कंप्लीट बॉलिंग किए थे और 4 विकेट लिए थे। तो काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर है दोस्तों, यदि खेले तो आप जीएल में इन्हें ट्राई कर सकते हो, ये बात का ध्यान रखना। अभी के लिए दोस्तों मैं ड्रॉप ही कर रहा हूँ क्योंकि इनका प्लेइंग इलेवन में नाम होने का चांस मुझे कम ही दिख रहा है। चलो एक ओपनर के बारे में दोस्तों बता देता हूँ। देखो एस सुगैल बहुत ही अच्छे खिलाड़ी है, ओपनिंग में आपको दिखेंगे। फर्स्ट मैच और सेकेंड मैच में दोस्तों कुछ खास नहीं किए, 12 रन और 1 रन स्कोर किए थे, लेकिन इनका टी टेन का स्टैट्स देखो तो ठीक ठाक है, क्योंकि देखो 7 मैच में 87 रन स्कोर किए और सबसे इंपॉर्टेंट दोस्तों ये बॉलिंग भी करा लेते हैं। 7 मैच में इन्होंने दोस्तों 2 विकेट लिए हुए हैं और 4 ओवर दोस्तों इन्होंने बॉलिंग कराया, लेकिन मुझे नहीं लगता ये बॉलिंग कराएंगे, इसलिए दोस्तों मैं इन्हें अभी ड्रॉप कर रहा हूँ। बट स्टिल दोस्तों ये ओपनिंग आते हैं तो आप इन्हें ट्राई करना हो, mini GL grand league small league में भी करना हो तो कर सकते हो, ठीक ना। नीचे दोस्तों उतने खास आपको अब ऑप्शन नहीं देखेंगे, इसलिए मैं और सभी प्लेयर का डिटेल नहीं बता रहा हूँ। और दोस्तों बता दूं, देखो कोई खेलते भी है ना तो ऐसे भी मैं आपको स्टैट्स प्रोवाइड कर दूंगा टेलीग्राम पे, यदि कोई न्यू प्लेयर खेलता है तो, तो आपको टेंशन नहीं लेना है। जो कॉम्बिनेशन मैं बता रहा हूँ, जो स्टैट्स बता रहा हूँ, बस उसको ध्यान से सुनो और उसी के हिसाब से कॉम्बिनेशन बनाना। यदि आपको कोई प्रॉब्लम होता है तो नीचे कॉमेंट सेक्शन में लिखना, अदरवाइज दोस्तों आप टॉस के बाद देख लेना मैंने आपको क्या कॉम्बिनेशन प्रोवाइड किया है। और वहाँ पर भी दोस्तों आपको प्रॉब्लम होता है तो दोस्तों मेरे पास एक और ग्रुप है, आप वहाँ पे मुझसे सवाल जवाब कर सकते हो कि इस मैच में मैं कैसे खेलूँ ब्रदर, इस मैच में क्या टीम रहेगा, इस तरह का आप अपना सवाल पूछ सकते हो, मैं डेफिनेटली उसका रिप्लाई करता हूँ, हमेशा करता हूँ। बात करें दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन से, टी हरियन बहुत ही शानदार पिक है यार, इनके बिना जाना नहीं, क्योंकि देखो कल के मैच में इन्होंने दोनों मैच में दोस्तों इन्होंने विकेट लिया और दो दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग कराते हैं। फर्स्ट मैच में 2 ओवर कंप्लीट बॉलिंग किया, 2 विकेट लिए। सेकंड मैच में दोस्तों इन्होंने कंप्लीट 2 ओवर बॉलिंग किया, 1 विकेट लिया। काफ़ी अच्छे खिलाड़ी है, ड्रॉप मत करना। और इनका देखो लास्ट टी टेन मैच इन्होंने खेला नहीं है, पिछले साल इन्होंने कोई टी टेन मैच नहीं खेला था, लेकिन दोस्तों इस साल इन्होंने टी ट्वेंटी डोमेस्टिक मैच खेला है, 8 मैच खेले हैं और 103 रन स्कोर किए हैं, सोलह दोस्तों सोलह ओवर बॉलिंग कराए हैं और 7 विकेट लिए हैं, तो ऐसे भी इंपॉर्टेंट पिक है। फिर नीचे से दोस्तों आपको रुपेश दिखेंगे, काफ़ी अच्छे दोस्तों स्पिन बॉलर है। देखो इनका फर्स्ट मैच भी काफ़ी अच्छा रहा था, सेकेंड मैच भी मुझे काफ़ी इंप्रेसिव दिखे थे। फर्स्ट मैच में दोस्तों इन्होंने 2 ओवर बॉलिंग कराया, कंप्लीट 2 ओवर और 2 विकेट लिए, और सेकेंड मैच में दोस्तों इन्होंने 1 विकेट लिया था। काफ़ी अच्छे बॉलर है, कंसिस्टेंट बॉलर है दोस्तों। इनका फॉर्म भी देखो डोमेस्टिक में टी टेन में दोस्तों तो काफ़ी अच्छा रहा था। लास्ट ईयर सात मैच खेले थे, सात विकेट लिए थे, दस ओवर दोस्तों ये कंप्लीट बॉलिंग कराए थे। आप देख सकते हो दोनों मैच में दोस्तों इन्होंने आपको विकेट से पॉइंट दिया है, तो आप ड्रॉप मत करना। और एवरेज भी तो देखो फिफ्टी टू का है दो मैच में, तो ड्रॉप मत करना, काफ़ी अच्छे खिलाड़ी है, ये बात का ध्यान रखना। नीचे है दोस्तों आपको जीएल और मिनी जीएल में राजा कुशलिंगो ट्राई कर सकते हो। मैं स्मॉल लीग में दोस्तों डेफिनेटली इन्हें रिकमेंड नहीं करूँगा क्योंकि इनसे बेहतर नीचे पिक है, तो इसलिए दोस्तों मैं इन्हें ड्रॉप करके चल रहा हूँ स्मॉल लीग में। इनका यदि आप लास्ट ईयर का टी टेन का रिकॉर्ड देखो तो ग्यारह मैच खेले थे, एक सौ बीस रन स्कोर किए थे, छः विकेट लिए थे और पंद्रह ओवर दोस्तों ये कंप्लीट बॉलिंग कराए थे। और इस साल दोस्तों फर्स्ट मैच में एक ओवर बॉलिंग कराए, पच्चीस रन बैटिंग से स्कोर किए, विकेट नहीं मिला। सेकेंड मैच में दोस्तों इन्हें बॉलिंग नहीं दिया गया, सिर्फ और सिर्फ दोस्तों ये अठारह रन बैटिंग से स्कोर किए। That means ये आपको बैटिंग से स्कोर करेंगे, लेकिन यही एक प्रॉब्लम है कि इन्हें बॉलिंग नहीं मिल रहा है कॉन्स्टेंटली, इसलिए दोस्तों मैं इन्हें ड्रॉप करके चल रहा हूँ। ए मुबेश बहुत ही अच्छे खिलाड़ी है दोस्तों, टीम के कैप्टन भी है, बहुत अच्छे स्पिन बॉलर है दोस्तों, विकेट टेकर बॉलर है। इनका फर्स्ट मैच देखो तो दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग कराए, एक विकेट लिए और सेकेंड मैच में तो दोस्तों इन्होंने दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग करा के तीन विकेट लिए थे, काफ़ी अच्छे बॉलर है। इससे पहले दोस्तों इन्होंने डोमेस्टिक टी ट्वेंटी में इसी साल छः मैच खेले थे और तेरह विकेट लिए थे। छः मैच में दोस्तों तेरह विकेट लिए थे और चौबीस ओवर दोस्तों कंप्लीट बॉलिंग कराए थे। That mean चार ओवर दोस्तों प्रत्येक मैच में, टी ट्वेंटी में चार ओवर होता है तो दोस्तों चार ओवर ये प्रत्येक मैच में बॉलिंग करा रहे थे। बहुत ही शानदार पिक है, कैप्टन वाइस कैप्टन दोस्तों आप इन्हें ग्रैंड लीग में कर सकते हो, इतने अच्छे खिलाड़ी है। नीचे दोस्तों देखो कुछ खास ऑप्शन आपको नहीं दिखेंगे और इसमें से दोस्तों मुझे लगता भी नहीं है कि कोई खिलाड़ी खेलेगा। हाँ एक दो खिलाड़ी मैं बता देता हूँ। देखो एन जी एस जिंदल अच्छे टी टेन के दोस्तों प्लेयर है, लेकिन रिकॉर्ड उतना खास नहीं है और रिसेंट फॉर्म भी उतना खास नहीं है। यदि टीम खिलाती है तो मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा कि इन्हें कैसे हम लोग को अपने ग्रैंड लीग कॉम्बिनेशन में रखना है या ड्रॉप कर देना है। बात करते हैं दोस्तों बॉलिंग सेक्शन। बॉलिंग सेक्शन में सबसे फर्स्ट नाम आपको पी शर्मा देखेंगे। देखो ये फर्स्ट मैच में टोटली फ्लॉप बंदा गया था और सेकेंड मैच में दोस्तों इन्होंने दो ओवर में तीन विकेट ले गए। तो देखो बंदा बहुत ही अच्छा है, बॉलिंग काफ़ी अच्छा करता है, क्योंकि देखो इनका आप डोमेस्टिक का ही देख लो रिकॉर्ड, इस साल टी ट्वेंटी में तो पाँच मैच खेले थे, पाँच विकेट लिए थे, सत्रह ओवर बॉलिंग कराए थे। That mean दोस्तों ये बॉलिंग तो हंड्रेड परसेंट कराएगा, ये बात का ध्यान रखना। फिर नीचे से दोस्तों मैं आपको कुछ अच्छे ऑप्शन बता देता हूँ जिन्हें आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। देखो एस वेथ बहुत ही अच्छे बॉलर है, इनका आप टी टेन का स्टार्ट देखो, लास्ट ईयर तो पाँच मैच में तीन विकेट लिए थे, नौ ओवर दोस्तों इन्होंने बॉलिंग कराया था। That means यदि आप ध्यान दो तो that means प्रत्येक मैच में दोस्तों लमसम ये दो ओवर बॉलिंग करा रहा था, तो आप यूज करना हो तो कर लेना, क्योंकि देखो इनका फॉर्म भी काफ़ी अच्छा चल रहा है। फर्स्ट मैच में दोस्तों इन्होंने एक विकेट लिया, दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग कराया। सेकेंड मैच में भी दोस्तों इन्होंने एक विकेट लिया, दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग कराया, तो आप ट्राई कर सकते हो, अच्छे फास्ट बॉलर है। पी बर्बाद दोस्तों विकेट टेकर बॉलर है दोस्तों, दोनों मैच में इन्हें भी विकेट मिला है और ये मेनली दोस्तों पावर प्ले में बॉलिंग कराते हैं, तो आप यूज कर सकते हो। इनके बिना दोस्तों मत जाना, ठीक ना, आप किसी को ड्रॉप करना कर देना, लेकिन पी बर्बाद को मत करना, क्योंकि एक विकेट दोस्तों ये बंदा आपको डेफिनेटली दे देगा पावर प्ले में।
फिर नीचे दोस्तों देखो कुछ खास ऑप्शन तो आपको नहीं दिखेंगे, लेकिन हम लोग के एक इंपॉर्टेंट पिक में बता देता हूँ। नीचे से के सिराज रहने वाले हैं दोस्तों, काफ़ी अच्छे बॉलर है। फर्स्ट मैच में इन्हें विकेट नहीं मिला, फर्स्ट मैच में दोस्तों इन्हें क्यों विकेट नहीं मिला और इसका रीजन जानते हो बहुत ही अलग था दोस्तों। फर्स्ट मैच में दोस्तों इन्हें बॉलिंग ही नहीं दिया गया और सेकेंड मैच में दोस्तों बॉलिंग दिया गया, दो ओवर बॉलिंग कराया और ये बंदा चार विकेट ले गया। तो समझ सकते हो फर्स्ट मैच में इसे बॉलिंग मिलता है और हम लोग के दोनों टीम में थे, फर्स्ट मैच में भी मैंने रखा था, सेकंड मैच में भी रखा था। फर्स्ट मैच में दोस्तों इनके चलते ही मेरे को थोड़ा सा कॉन्टेस्ट में लॉस हो गया, लेकिन सेकेंड मैच में देखो आराम से ईजिली विन कर गए थे। तो अच्छे बॉलर है, विकेट टेकर बॉलर है, तो आप ट्राई कर सकते हो। और साथ ही साथ दोस्तों मैं आप कुछ आपको एक्स्ट्रा भी ऑप्शन बता देता हूँ जिसे आप लोग दोस्तों अलग ग्रैंड लीग में ट्राई करना हो तो कर लेना, नहीं तो मिनी जीएल में। एस थ्रोकोंडा बहुत ही अच्छे बॉलर है। स्टिल दोस्तों देखो इस वाले मैच में इन्हें विकेट नहीं मिला है, फर्स्ट मैच में भी नहीं मिला, सेकंड मैच में भी नहीं मिला, लेकिन इनका डोमेस्टिक का रिकॉर्ड देखो लास्ट ईयर का दोस्तों सबसे पहले मैं बता देता हूँ, टी टेन में आठ मैच खेले थे, पचपन रन स्कोर किए थे, दस ओवर दोस्तों इन्होंने कंप्लीट बॉलिंग कराए थे और पाँच विकेट लिए थे। सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग में ट्राई करना है, स्मॉल लीग में दोस्तों मैं रिकमेंड नहीं करता। नीचे से के खान, ये भी काफ़ी अच्छे बॉलर है दोस्तों, इन्हें विकेट भी मिला है इस टूर्नामेंट में। फर्स्ट मैच में बॉलिंग इन्हें नहीं दिया गया, सेकेंड मैच में दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग कराए थे और एक विकेट लिए थे। तो ट्राई करना हो तो मिनी जीएल के लिए ये अच्छे पिक बन रहे हैं, स्मॉल लीग के लिए स्टील दोस्तों नहीं हो सकते हैं। एम हुसैन दोस्तों बॉलिंग बैटिंग दोनों करता है, लेकिन प्रॉब्लम देखो इसके साथ क्या है, फर्स्ट मैच में इन्होंने दोस्तों आपको बैटिंग से स्कोर करके दे दिया सोलह रन, नोट आउट रहे थे। सेकंड मैच में दोस्तों एक रन स्कोर किए और सबसे माइनस पॉइंट इनके साथ दोस्तों क्या हो रहा है कि इन्हें दोनों मैच में बॉलिंग नहीं दिया गया है, तो इसलिए दोस्तों मैं इन्हें अपने टीम में भी नहीं रख सकता हूं क्योंकि बॉलिंग तो मिल ही नहीं रहा है। और लास्ट ईयर दोस्तों इन्होंने ज़्यादा मैच नहीं खेला था, टी टेन का दो ही मैच खेला था, तीन ओवर बॉलिंग कराए थे और एक विकेट लिए थे। तो इसको ध्यान में रखते हुए मैं इन्हें ड्रॉप कर रहा हूँ और नीचे से दोस्तों हम लोग अपने फेवरेट पिक के सियाराम को अपने टीम में रख रहा हूँ। बात करें दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन, तो ज़्यादा आप लोग कंफ्यूज मत होना, सिंपल सा रखना दोस्तों। आप देख ही सकते हो, यदि आपने फर्स्ट मैच देखा होगा उसके आधार पर दोस्तों यदि आप कंसिस्टेंट देखो तो एम उबेस बहुत ही अच्छे बॉलर है दोस्तों और बैटिंग भी कर लेते, इसलिए डेफिनेटली ये मेरे कैप्टन होने चाहिए। और इस मैच में दोस्तों वाइस कैप्टन टॉस पे डिपेंड करता है, क्योंकि देखो मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आपको कोई ऐसा ऑलराउंडर नहीं दिखेगा जो आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंसिस्टेंट रन करके दे। इसके लिए दोस्तों डिपेंड होता है टॉस। यदि दोस्तों बीजे की टीम फर्स्ट बैटिंग करती है तो दोस्तों एस श्रीनिवास काफ़ी अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं यदि आप किसी बैट्समैन को बनाना चाहते हो। यदि दोस्तों आप बॉलर के साथ जाना चाहते हो और वो बॉलर कंसिस्टेंट दो ओवर कराता हो और प्रत्येक मैच में विकेट देता हो तो उसके लिए नीचे एरियंट भी है, काफ़ी अच्छे बॉलर है दोस्तों, आप इन्हें डेफिनेटली यूज कर सकते हो। अभी के लिए दोस्तों मैं एस श्रीनिवास के साथ जा रहा हूँ, स्टिल दोस्तों मैं चेंज करूँगा, ये बात का ध्यान रखना। अभी के लिए दोस्तों ये मेरा डेमो टीम है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। सभी कॉम्बिनेशन दोस्तों परफेक्ट है और जो मैंने आपको एक्स्ट्रा कॉम्बिनेशन बताया उसे आप लोग यूज करना चाहते हो तो कर सकते हो, और कैसे करना है दोस्तों ये भी मैंने बता दिया है। नहीं तो दोस्तों जो मैंने आपको ये इलेवन प्लेयर प्रोवाइड कर रहा हूँ, यदि ये खेलते हैं तो डेफिनेटली हम लोग के यही इलेवन प्लेयर रहेंगे। हाँ, कैप्टन वाइस कैप्टन दोस्तों चेंज कर सकता हूँ, स्टिल कैप्टन सेम रह सकता है, वाइस कैप्टन दोस्तों टॉस पे डिपेंड करता है। इसलिए दोस्तों अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो दोस्तों कर लो, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगा टेलीग्राम का, वहाँ से ज्वाइन कर लो। और अभी तक दोस्तों आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों जरूर यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना, और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा देना, जिससे दोस्तों मेरे वीडियो का आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिल जाया करेगा। और साथ ही साथ दोस्तों गिव अवे का कमेंट जरूर करना और कोशिश करना जो मैं आपको फ्री में पैसा प्रोवाइड कर रहा हूँ वो जीतने का जरूर दोस्तों कोशिश करना, ठीक ना। फिर मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। Take care, bye bye.